हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल sjhindirecipe में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बढ़िया सी चटपटी सी आलू, क्योंकि नवरात्रि चल रही है और नवरात्रि में पूड़ी पकौड़ियाँ सब खा खा के भी बोरियत होने लगी है बहुत ज़्यादा। तो अभी हम क्या करेंगे, गैस हमने ऑन कर दी है और कढ़ाई रख दी, डाल दिया हमने दो चम्मच घी। और जैसे घी हल्का सा गर्म होता है, इतने देर में हम डाल देंगे हरी मिर्ची जो काट करके रखी, चार पांच हरी मिर्ची है ना, डाल देंगे। आज हम सिर्फ ये रेसिपी बनाएंगे, बहुत जल्दी बन जाती, झटपट वाली है। अगर कुछ भी बनाने का मन ना करे तो फिर इस तरह से आलू फ्राई कर सकते हो, बढ़िया सी एकदम चटपटे वाली। तो थोड़ा सा मिर्ची जैसे पकने लगी, हल्की सी इनको पकने दिया और बस हमने आलू बॉयल करके काट के रख लिया था, तो ये भी डाल देंगे। आलू को उलट पुलट के इनको थोड़ा सा भूनेंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं भूनेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे तो जलने लगती, लेकिन बढ़िया से पकती नहीं है, जो अंदर से एकदम बढ़िया से लगे, वो सौंधापन नहीं आता है आलूओं में। तो इनको बस उलट पुलट के हम इस तरह से पलटते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। तो आलू हम कर लेते हैं फ्राई बढ़िया सी। तो आलू हमारी आधी तो फ्राई हो गई हैं लगभग। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे नमक। नमक डालेंगे सेंधा नमक, तो टेस्ट के अनुसार हम सेंधा नमक डाल देंगे। और साथ में हम डाल देंगे थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च। और अगर आप जीरा खाते हैं तो जीरा डाल सकते हैं, हम लोग जीरा नहीं खाते हैं इसलिए हम जीरा नहीं डालते हैं। व्रत वाली किसी भी रेसिपी में जीरा नहीं डालते हैं। तो आलूओं को फ्राई कर लेते हैं इस तरह से थोड़ा सा। और कभी-कभी होता है ना कि जब बिल्कुल भी कुछ भी मन नहीं करता है, कि कुछ भी बनाने का मन ना हो, तो इस तरह से आलू बना के खा सकते हो, बहुत अच्छी लगती है व्रत में भी और बिना व्रत के भी। ऐसे कभी-कभी कुछ चटपटा सा खाने का मन होता है तो इस तरह से आलू बना के खा सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो आलू हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं और अब हम डाल देंगे इसमें हरी धनिया। तो धनिया पत्ती हमने ढेर सारी डाल दिया है, इससे ना स्वाद तो बढ़ ही जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है धनिया पत्ती जब पड़ जाती है। तो इस तरह से हो गई हमारी आलू फ्राई, एकदम जायके वाली बढ़िया सी चटपटी सी। तो फ्रेंड्स, हमारी आज की रेसिपी छोटी सी है आलू की, कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। हो गई हमारी आलू बढ़िया सी तैयार, व्रत वाली, बिना व्रत में भी कभी भी मन हो तो खाओ, रोटी पूड़ी पराठे के साथ इनको खा सकते हो और चाय के साथ भी खा सकते हो, जैसे मन हो। मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय। एंजॉय करिए मेरी recipe, please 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 full watch करिए।